मेरा इंतजार करना। Why are you running? Why are you running?
चुप रहना भाई, बंद करना तेरा बकवास बंद कर अभी।
तो और मेरे लेजेंड्स, स्वागत है आप सभी का इस Apex Legends Mobile के कमाल की वीडियो में, जहां पे आज की इस वीडियो में हम देखेंगे किंग्स कैनियन मैप के कुछ ऐसे स्पॉट्स जहां पे आप Apex Legends के क्लाइंबिंग मैकेनिक को यूज करते हुए फाइट्स के बीच में एनिमी टीम को सरप्राइज कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम ऐसे पांच Climbing Spots देखने वाले हैं, तो मेक श्योर करना इस वीडियो के एंड तक जरूर से देखना और कोई भी स्पॉट को मिस मत करना, क्योंकि क्या पता कभी भी नेक्स्ट टाइम गेम खेलते वक्त आप इन चीजों को यूज करके सामने वाली टीम को सरप्राइज करके अटैक कर सकते हो। और यहाँ पे इसी के साथ आज की इस वीडियो में हम जो ब्रिजेस के एरिया में ये सबसे हाइट पे जो हट देखने के लिए मिलता है बड़ा सा, इसके ऊपर पाथफाइंडर या फिर ऑक्टेन की बिना मदद लिए कैसे क्लाइंब करे, तो इसको तो बिल्कुल मिस मत करना। तो सबसे पहला स्पॉट हमें देखने के लिए मिलता है इस बड़े से जिपलाइन वाले कंट्रोल टावर में, जो कि आपको किंग्स कैनियन में कास्केड एरिया में और रिपल्सर के लेफ्ट साइड में देखने के लिए मिलता है। और कभी कभी यहाँ पे होता है ऐसा कि एनिमी टीम्स इस बेस के रूफ पे आके पोजीशन को होल्ड करके रखती है और यहाँ तक आने के लिए आपको एक बड़ी सी जिपलाइन लेनी पड़ती है और स्टेज के बीच में आते ही सामने वाली टीम आपके ऊपर हाइट का एडवांटेज लेते हुए आपको इजीली नॉक कर सकते हैं। तो आपको करना बस यही है, टीम में से किसी एक बंदे को इस लैब के अंदर भेजो और यहाँ से होते हुए लैब के अंदर और एक दरवाजा देखने के लिए मिलता है, जिसके राइट साइड में अगर आप देखोगे और यहाँ से क्लाइंब करोगे तो आप सीधा रूफ पे पहुंच जाते हो। और ट्रस्ट में अभी करंटली काफी सारे प्लेयर्स इस एरिया से किसी प्लेयर को आते हुए एक्सपेक्ट नहीं करते। और यहाँ पे मैंने ऐसे ही क्लाइंब करके एक टीम को ऑलरेडी बैक स्टेप करके लॉबी भेज चुका हूँ, बट यहाँ पे वो क्लिप मेरे पास नहीं है, क्योंकि अगर आप लोगों ने मेरे रिसेंटली ट्वीट देखी रहेगी TWITTER पे, जहाँ पे मैंने बताया कि जब भी मैं रिकॉर्डिंग को ऑफ करके खेलता हूँ तब पता नहीं कि वो मैचेस बहुत कमाल के जाते हैं, बट रिकॉर्डिंग ऑन करते हर मैचेस में सबसे पहले डिब्बा बन के लॉबी जाने वाला बंदा मैं ही होता हूँ।
तो साला ये दुख का खत्म।
और इसी सेम ट्रिक को आप अल्टरनेट वे में भी यूज कर सकते हो। मान लो कि अगर किसी कॉस्टिक वाली टीम ने अपनी पोजीशन को होल्ड करके रखा है अंदर, फिर then आप ऊपर से टपक के उन्हें सरप्राइज अटैक कर सकते हो और एट द सेम टाइम आपकी टीम सामने वाले दरवाजे से आएगी। और यहाँ पे इसके बाद जो क्लाइंबिंग स्पॉट हमें इस गेम में देखने के लिए मिलता है वो है ये डबल स्टोरी वाले हट्स, जो कि मैप में आपको काफी सारे प्लेसेस में देखने के लिए मिलेंगे। और अगर आपके पास ऑक्टेन या फिर पाथफाइंडर जैसे लेजेंड्स नहीं है, फिर दिन आपके पास इस घर में जाने के लिए सिर्फ एक ही रास्ता बचता है, जो कि है सीधा स्टेयर से जाना। बट नहीं, यहाँ पे ये गलती मत करो, हम लोग Apex mobile खेल रहे हैं। आप यहाँ पे इस हट के इस एरिया में आके यहाँ से सीधा क्लाइंब करके इस छोटी सी बालकनी में पहुंच सकते हो। और अभी जैसे कि काफी सारे न्यू प्लेयर्स इस गेम में आ रहे हैं, तो वो लोग नॉर्मली एनिमीज को स्टेज से आते हुए एक्सपेक्ट करते हैं और इसी चांस का यूज करते हुए आप चाहो तो इस बालकनी से आके या फिर इसके ऊपर जाके ये जो छोटी सी आपको ओपनिंग दिखती है वहां से अटैक कर सकते हो एनिमीज पे। और यहाँ से थोड़ा सा डैमेज देने के बाद पोजीशन चेंज करके दूसरे दरवाजे से फिर से उन्हें सरप्राइज अटैक कर सकते हो। और यहाँ पे इसके बाद जो वाला स्पॉट है वो हमें देखने के लिए मिलता है टू स्पाइंस में। अब हाँ, आप लोगों ने शायद से नाम पहली बार सुना रहेगा, बट आर्टिलरी के नीचे वाला जितना भी सारा एरिया है उसको टू स्पाइंस बोलते हैं। और ये शायद से मेरे हिसाब से ही नहीं बल्कि मेजोरिटी ऑफ प्लेयर्स के हिसाब से सबसे वर्स्ट जगह है गेम की, क्योंकि यहाँ पे आपको इतने ग्रास देखने के लिए मिलती है कि कभी कभी समझ में नहीं आता कि बंदा कहाँ से मार रहा है। और अगर कभी एंड में यहाँ पे जोन बनता है फिर दिन तब इस डिसएडवांटेज को एडवांटेज में कैसे कन्वर्ट करें, ये हम अभी देखने वाले हैं। तो जैसे कि हमें स्कल टाउन में एक बड़ा सा स्केलेटन देखने के लिए मिलता है, जो कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये इस एनिमल का है जिसका कि मैं नाम भूल चुका हूँ। तो वही सेम छोटा सा स्केलेटन हमें इस जगह में भी देखने के लिए मिलता है। एंड अगर आपके टीम में पाथफाइंडर या फिर ऑक्टेन जैसे कुछ लेजेंड्स है, फिर देन इन लेजेंड्स के एबिलिटीज को यूज करते हुए आप इजीली स्केलेटन के ऊपर आके बैठ सकते हो और होल्ड कर सकते हो अपनी पोजीशन को। और जैसे कि इस एरिया में काफी सारे ट्रीज है, कंपेयर टू स्कल टाउन वाला स्केलेटन यहाँ पे आपको कोई एनिमी नोटिस करे इसके काफी रेयर चांसेस है। एंड आप यहाँ से आगे थोड़ा इसके एज पे आके भी होल्ड कर सकते हो, जिससे कि सामने जितना भी सारा ओपन एरिया है वहां पे आप स्नाइपर से मस्त डैमेज और किल्स निकाल सकते हो। और पहली नजर में कोई भी बंदा इन स्केलेटन्स के ऊपर नहीं देखता। लाइक अगर इवन मैं यहाँ से जा रहा हूँ और अगर इस डायरेक्शन से मुझे शॉट्स पड़ते हैं तो उस प्लेयर को पहली नजर में स्पॉट करना थोड़ा मुश्किल रहता है। सो यूज करना इस स्पॉट को भी। और यहाँ पे इसके बाद वाला स्पॉट हमें बंकर और स्कल टाउन के बीच में देखने के लिए मिलता है, जहाँ पे आपको जो ऊंची चट्टानें देखने के लिए मिलती है वहां पे आप पाथफाइंडर के ग्रैपल को यूज करके काफी कमाल के तरीके से फ्लैंक करके एनिमी टीम पे सरप्राइज अटैक कर सकते हो। आपको यहाँ पे बस ग्रैपल करके ऊपर जाना है और डोंट वरी, यहाँ पे टाइमर आपको शो करता है और आपके पास अच्छे खासे 20 से 25 सेकेंड्स है, तो 20 से 25 सेकेंड्स आपको कुछ नहीं होगा। और अगर इन जगहों के बीच में अगर आपकी फाइट होती है किसी टीम से, फिर देन अपनी टीम को उनसे एंगेज रखो और आप एज अ पाथफाइंडर यहाँ से आके थोड़ा डिफरेंट एंगल लेके उन पे फायर बैक करो, जिससे कि पहली नजर में उन्हें वो थर्ड पार्टी लगेगी। और इसी केओस का यूज करते हुए दोनों तरफ से सैंडविच करके उन्हें लॉबी भेज दो। बट हाँ, ये स्पॉट सिर्फ पाथफाइंडर्स के लिए ही है, बाकी लेजेंड्स नहीं यूज कर सकते। और यहाँ पे देखते देखते हमारा लास्ट स्पॉट आ चुका है, जिसका आप में से काफी सारे लोग वेट कर रहे हो। तो यहाँ पे ब्रिजेस ऐसा एरिया है किंग्स कैनन में जहाँ पे एक के बाद एक थर्ड पार्टीज एक्सपेक्ट की जा सकती है, क्योंकि जैसे कि मैप के सेंटर में आता है, मैप के सारे डायरेक्शन से, जैसे कि बंकर हो गया, स्कल टाउन, हाइड्रो डैम और रिपल्सर वाले साइड से सब टीम्स यहाँ पे आती है। और यहाँ पे जिसके पास सबसे ज्यादा हाइट होगी उसी को सबसे ज्यादा एडवांटेज रहता है यहाँ पे। और पाथफाइंडर और ऑक्टेन की मदद से यहाँ पे इजीली आया जा सकता है। बट अगर आपके टीम में कोई इन दो लेजेंड्स को यूज नहीं करता या फिर अगर आप अकेले बचे हो, देन फिर भी आप यहाँ पे क्लाइंब कर सकते हो इजीली। और आपको करना बस इतना ही है, यहाँ पे आपको जो राइट साइड में सप्लाई बिन देखने के लिए मिलती है उसको ओपन करना है और उसके ऊपर चढ़ के इजीली क्लाइंब करके आप रूफ पे आ सकते हो। और अगर आप किसी फाइट में फंसे हो और अगर आप रेत खेल रहे हो, फिर देन रेत की फेज यूज करके यहाँ से ऊपर आने का कमाल का तरीका है, बंदे एक्सपेक्ट नहीं करते जल्दी से। और यहाँ पे आप ऊपर दूसरे तरीके से भी आ सकते हो, यहाँ पे आपको बस संभाल के इस एज पे आना है और यहाँ से इजीली चढ़ के रूफ पे चले जाना है। और मुझे पता है आप अभी भी इस वीडियो के हाथ तक देख रहे हो, और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो लाइक करके जाना, जिससे कि ऐसे कमाल के वीडियोज मैं आपके लिए लाता रहूँ। और रही बात लाइक एम की, तो देखो मैं सोच रहा हूँ इस बार 369 का लाइक एम रखते हैं, तो लेजेंड्स क्या यहाँ पे हमें 369 लाइक्स देखने के लिए मिलेंगे। और यहाँ पे इसी के साथ अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और मेरे चैनल पे दूसरी वीडियोस को भी चेकआउट कर लेना। तो यहाँ पे मैं मिलता हूँ आपको किसी और वीडियो में। Jai Hind, Vande Mataram.